हेलो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं आईफून 11 की प्राइज के बारे में Flipkart की Big Billion Day Sale में आईफून 11 की क्या प्राइज रहने वाली है और साथ के साथ आपको बताएंगे आईफून 11 डिसकंटीनी होने वाला है लेकिन ये कब होने वाला है कि इसका सेल पे कुछ असर पड़ेगा ये सारी बाते बताएंगे हम आपको इस वीडियो के अंदर मेरा नाम है सल्मान आप देखने इंबॉक्सिंग वीडियो करते हैं शुरू तो दोस्तों जैसा कि आईफून 14 सिरीज का लॉंच इवेंट बहुत ही करीब आ चुका है और साथ के साथ अगस्ता महीना भी खतम होने वाला है 7 सेप्टेंबर को आईफून 14 का लॉंच इवेंट है उसके बाद में ही आईफून 11 ओफिशिली डिसकंटीनी हो जाएगा इसके डिसकंटीनी होने के बाद भी आपके पास आखरी मौका होगा आईफून 11 को खरीदने के लिए क्योंकि इस बार इसके सारे स्टोक अवेलेवल रहेंगे सारे कलर वेरियंट, सारे स्टोरेज वेरियंट और ये लाश्ट श्टोक ही होगा उसके बाद में आप आईफून 11 ओफिशली स्टोर पे नहीं खरीद पाएंगे बाकी सेकंड हैंड आईफून तो आप कभी भी कहीं भी केसे भी ले सकते हैं तो दोस्तो अब बात करें आईफून 11 की प्राइस की लेकिन उससे पहले मैं आपको एक छोटी से दिक्कत बता देता हूँ एक तो आईफून 11 4G में आता है क्योंकि आईफून 11 जो है लाश्ट फून है जो 4G होने वाला है इसके बाद में आईफून 12 आईफून 13 आईफून 14 और जितने भी फून आने वाले हैं सारे 5G रहने वाले हैं यह लाश्ट फून था जो आपको 4G रहेगा खरीदने के लिए और उसके बाद में दोस्तों एक छोटी सी प्रोब्लम में आपको बता देता हूँ इसके अंदर आईफून 11 और आईफून 10R दोनों के ही अंदर एक प्रोब्लम है इसकी डिस्प्ले ब्राइटनेस तो दोस्तों इतनी जादा अच्छी इन दोनों फोनों की कोई ब्राइटनेस नहीं है आप धूप में जाते हो तो आपको स्क्रीन सही से विजीवल नहीं हो पाती है अब दोस्तों बात करें आईफून 11 की 64GB वेरियंट की प्राइज की इस टाइम इसकी मुझूदा प्राइज है 46,999 रुपीज और आईफून 11 की 128GB वेरियंट की प्राइज है 52,000 रुपीज लेकिन इसकी फिलिपकार्ट की बिग बिलियंटेसेल पर क्या प्राइज रहने व वाली है 39,999 रुपीज यानि आपको 40,000 रुपीज का आपको देखने के लिए मिलेगा तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें मिलते हैं आप से एसी किसी लिए गुडबाई एंड टेक केर